Hello guys, welcome to back my YouTube channel. तो चलिए गाइस, आज हम बात करने जा रहे हैं Sink Cock में लगे हुए Spindle को किस तरह Change करें और वह Spindle कहाँ पे लगा हुआ रहता है, उसे हम किस तरह Change कर सकते हैं। इस वीडियो में आज हम यह जानने वाले हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इस स्क्रीन के सामने हम इस Spindle को लगे हुए को निकालने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हम इस तरह की नई नई अपडेट्स आप तक पहुंचा सके। और लाइक एंड कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए हम इस Spindle को खोल के बता देते हैं कि इस Sink Cock में क्यों हमें इसे खोल के दूसरा लगाना पड़ रहा है। हमने देखा कि यह Sink Cock लगा हुआ था और इस Sink Cock में से बूंद बूंद पानी की रिसाव हो रहा था, इसीलिए हम इस Spindle को Change कर देते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये जो हैंडल लगा हुआ है ये बंद और चालू करने का इस Spindle के ही कारण यह गोल घूमता है और बंद और चालू पानी को करने में Spindle ही काम आता है। तो ये Spindle को इसके अंदर में लगा हुआ रहता है। इस Spindle को हम किस तरह खोल ले और Change कर ले हम बता देते हैं। आपको ये जो नीचे की ओर एक ब्लू कलर की सील दिखाई दे रही है, इसे निकाल लेना है। इस तरह से हमने इसे निकाल लिया है और आप जैसे कि देख पा रहे हैं, इसके अंदर में एक एलंकी बोल्ट लगा हुआ है। इस एलंकी बोल्ट को हम एक एलंकी से खोल लेते हैं, जो कि इस तरह की एलंकी है। ये नल के Spindle जो हैंडल होते हैं, इस हैंडल में लगे हुए बोल्ट को खोलने के लिए ही यूज़ किया जाता है। तो चलिए हम इसे खोल लेते हैं। इस तरह से आप इसे लगा के पीछे की ओर घुमाते हुए इस तरह से हमने इसे खोल लिया है। आप इसे इस हैंडल को सामने की ओर खींच लीजिए। ये इस तरह से हम इस बोल्ट को भी रख देंगे ताकि यह बोल्ट घूमने के बाद आपको यह बोल्ट मिल नहीं पाएगा और यह Sink Cock ख़राब भी हो सकता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये जो बीच में यहाँ पे हमें कुछ जंक दिखाई दे रहा है, इस कारण से यह ख़राब हो गया हो तो हम इसे खोल लेते हैं। आपको एक चौदह नंबर और पंद्रह नंबर पाने को लेके आ जाना है, उससे आप इसे खोल सकते हैं।
कुछ इस तरह फंसाते हुए पीछे की ओर घुमाना है। इस तरह से हमने इसे खोल लिया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इसकी जो ये रबर की सील है यह भी ख़राब हो चुकी है और यह भी रबर की सील ख़राब हो चुकी है। तो हम इसके बदले हम इसे एक ले जा के हम दूसरे इस तरह के इसको लेके आ जाएंगे, जो कि आप देख पा रहे हैं यह सारा पीतल का बना हुआ है और यह ख़राब नहीं होता है। यह मार्केट में आपको सौ रुपये से अस्सी रुपये के बीच में मिल जाता है। आप इस तरह के ही Spindle को लेके आइए और इसमें लगा लीजिए। जिस तरह आपने इसे खोला था उसी तरह इसे इसमें फिक्स कर दीजिए। हमने इसमें इसे फिक्स कर दिया है और इस पाने से आप इसे थोड़ा टाइट कर दीजिए ताकि वह खुले ना। और आप इसे देख लीजिए कि यह बंद और चालू किधर होगा। अब अगर सामने की ओर घुमाते हैं इसे तो यह चालू होता है और इस ओर घुमाते हैं आप तो यह बंद होता है। तो आप इसे इस तरह लगा दीजिए और इस एलंकी बोल्ट को भी इस एलंकी में इस तरह फंसाते हुए अंदर डाल दीजिए और इसे फिक्स कर दीजिए ताकि यह हिले ना। इस तरह से हमने इसे फिक्स कर दिया है और आप देख सकते हैं कि यह बिल्कुल चालू हो चुका है। ये इस तरह से आप इस Sink Cock में लगे हुए Spindle को Change कर सकते हैं। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक कि Sink Cock में लगे हुए Spindle को हम किस तरह Change करें। How to change spindle, sink cock spindle. Guys उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें एंड कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसा लगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.